नमस्कार साथियों, कैसे हो आप सभी? भाई अपनी loksabha चल रही है। loksabha की दो क्लासें अपने ले ली, दो क्लासें अब तक loksabha के अपने ले ली साथियों। उसमें अब वर्तमान में अपन 17 वीं लोकसभा जो चल रही है वर्तमान में उसकी बात करेंगे, उससे संबंधित प्रश्न आया करते हैं एग्जाम में, तो 17 वीं लोकसभा की बात करेंगे। जो 17 वीं लोकसभा है साथियों, उसके चुनाव सात चरणों में पूरे हुए। कितने चरणों में? सात चरणों में। उनके बारे में एक एक करके जानेंगे। तब उससे पहले बात करते हैं भाई, जो 17 वीं लोकसभा है वो 11 अप्रैल 2019 से उसके चुनाव शुरू हुए। 11 अप्रैल 2019, 11 अप्रैल, जी हाँ साथियों, 11 अप्रैल 2019, 11 अप्रैल 2019 से लेकर 19 मई तक, 19 मई 2019 तक, 19 मई, जी हाँ साथियों, जो 17 वीं लोकसभा थी उसके जो चुनाव प्रक्रिया है वो 11 अप्रैल 2019 से लेकर 19 मई तक रही। सात चरणों में चुनाव हुए। इसकी संपूर्ण बात करते हैं अपन, लेकिन इससे पहले एक बात मैं आपको बता देना चाहता हूं कि भाई जो ये 17 वीं लोकसभा है, ये तो अपनी 17 वीं लोकसभा है, इसके चुनाव जो हुए वो सात चरणों में हुए, लेकिन भारत में पहली बार loksabha के चुनाव 25 अक्टूबर उन्नीस सौ इक्यावन से लेकर 21 फरवरी उन्नीस सौ बावन तक हुए। मतलब उन्नीस सौ इक्यावन से लेकर उन्नीस सौ बावन तक चुनाव चले। किसके? loksabha के जो पहले चुनाव हुए वो चुनाव हुए उन्नीस सौ इक्यावन से लेकर उन्नीस सौ बावन तक, यानी 25 अक्टूबर उन्नीस सौ इक्यावन, 25 अक्टूबर उन्नीस सौ इक्यावन से लेकर 21 फरवरी उन्नीस सौ बावन तक, 25 अक्टूबर उन्नीस सौ इक्यावन से लेकर 25 अक्टूबर उन्नीस सौ इक्यावन से लेकर 21 फरवरी उन्नीस सौ बावन तक भारत में पहली बार loksabha के चुनाव चले, तो उसको बोलते हैं उन्नीस सौ इक्यावन और बावन। ठीक है साथियों, अब बात करते हैं 17 वीं लोकसभा की। जो 17 वीं लोकसभा के जो चुनाव हुए वो सात चरणों में हुए। कितने चरणों में हुए? सात चरणों में। देखो इधर देखिए, सात चरणों में संपन्न हुए। तो जैसे कि मैंने बात की थी, जो 11 अप्रैल को शुरू हुए और सातवां चरण देखो 19 मई, सातवां चरण 19 मई, मतलब 11 अप्रैल से शुरू होकर 19 मई तक सात चरणों में चुनाव संपन्न हुए साथियों। अब देखो साथियों, जो पहला चरण था, जो फर्स्ट चरण था, जो फर्स्ट चरण था साथियों वो था 11 अप्रैल 2019। मतलब जो 17 वीं लोकसभा के चुनाव शुरू हुए 11 अप्रैल 2019, 20 राज्यों में चुनाव हुए। पहले चरण में कितने राज्यों में चुनाव हुए? 20 राज्यों में, इक्यानवे सीटों के लिए।
पहले चरण में इक्यानवे सीटों के लिए, कितनी सीटों के लिए? इक्यानवे सीटों के लिए साथियों, इक्यानवे सीटों के लिए चुनाव हुए 11 अप्रैल 2019। पहला चरण 11 अप्रैल 2019, 20 राज्यों में चुनाव हुए इक्यानवे सीटों के लिए। दूसरा चरण देखिए, दूसरा चरण 18 अप्रैल 2019। दूसरा चरण कौन सा है? 18 अप्रैल 2019। 18 अप्रैल 2019 12 राज्यों में पिचानवे सीटों के लिए। दूसरे चरण में 18 अप्रैल 2019 12 राज्यों में पिचानवे सीटों के लिए चुनाव हुआ साथियों। तीसरा चरण देख रही है, तीसरे चरण में 23 अप्रैल, 23 अप्रैल 2019, तीसरा चरण 23 अप्रैल 2019, 15 राज्यों में 117 सीटों के लिए, 15 राज्यों में 117 सीटों के लिए। अब यहाँ पे कौन सी बात आती है? यहाँ पे बात आती है कि भाई आपसे पूछ लिया जाए कि जो तीसरा चरण है उसमें 117 सीटें हैं, तो सर्वाधिक सीटें मतलब सर्वाधिक सीटों पर चुनाव तीसरे चरण में हुआ साथियों। ये बात ध्यान देने वाली बात है। मतलब जो पहला चरण है उसमें इक्यानवे सीटों के लिए हुए, दूसरे चरण में पिचानवे सीटों के लिए चुनाव हुआ, लेकिन तीसरे चरण में 117 सीटों के लिए चुनाव हुआ। कितनी सीटों के लिए? 117 सीटों के लिए। तो आपसे पूछ लिया जा सकता है कि भाई सर्वाधिक कौन से चरण में सर्वाधिक सीटों के लिए चुनाव हुआ, तो वो है तीसरा चरण। सर्वाधिक सीटों के लिए चुनाव हुआ तीसरे चरण में। चौथे चरण देखिए, चौथा चरण है उनतीस अप्रैल, उनतीस अप्रैल साथियों, चौथा चरण है उनतीस अप्रैल, नौ राज्य इकतीस सीटों के लिए। चौथा चरण है उनतीस अप्रैल, नौ राज्य इकतीस सीटों के लिए, इकतीस सीटों के लिए चुनाव हुए। पांचवें चरण में देखो छह मई, पांचवा चरण हुआ छह मई को सात राज्यों के लिए इक्यावन सीटों के लिए। और छठा चरण हुआ बारह मई, सात राज्यों में उनसठ सीटों के लिए। और सातवां चरण लास्ट चरण उन्नीस मई, आठ राज्यों के लिए उनसठ सीटों पर, उनसठ सीटों पर साथियों। अब देखो साथियों, इसमें बहुत इंपॉर्टेंट बात है, अपन को ध्यान रखना, तीसरा चरण, चौथा चरण और पांचवा चरण। क्यों? तीसरा चरण में तो आपसे पूछ लिया जा सकता है कि भाई सबसे ज़्यादा 117 सीटों पर कौन, 117 सीटों पर यानी सबसे ज़्यादा कौन से, सबसे ज़्यादा सीटों पर कौन से चरण में चुनाव हुआ, तो वो हुआ तीसरे चरण में। लेकिन चौथा और पांचवा चरण क्यों इंपॉर्टेंट है आप देखिए, क्योंकि हम REET की तैयारी कर रहे हैं। तो जो चौथा चरण है साथियों, जो चौथा और पांचवा चरण है उसमें राजस्थान के चुनाव हुए। राजस्थान के चुनाव दो चरणों में हुए, चौथा और पांचवा चरण।
जो दो चरण थे, जो चौथा चरण था वो उनतीस अप्रैल को हुआ। चौथा चरण कित उनतीस अप्रैल को चौथा चरण, और पांचवा चरण था वो छह मई को हुआ। राजस्थान में आपसे पूछ लिया जा सकता है कि राजस्थान के कौन से चरणों में चुनाव हुआ, तो सात चरण है टोटल। चौथा और पांचवें चरण में राजस्थान का चुनाव हुआ, जिसमें चौथे चरण में उनतीस अप्रैल को चुनाव हुआ और पांचवा चरण है जो छह मई को चुनाव हुआ। जो जो चौथा चरण है साथियों, वो तेरह सीटों पर चुनाव करता है। राजस्थान की तेरह सीटों पर, राजस्थान की तेरह सीटों पर चौथे चरण में चुनाव होता है। राजस्थान की तेरह सीटों पर चौथे चरण में और बारह सीटों पर पांचवें चरण में। राजस्थान की तेरह सीटों पर चौथे चरण में और राजस्थान की पांचवें चरण में बारह सीटों पर, यानी कुल सीटें राजस्थान की कितनी है? पच्चीस सीटें। कुल सीटें कितनी हैं? पच्चीस। आप तक आपको समझ में आया भाई? अपने लिए इंपॉर्टेंट है तीसरा चरण, क्योंकि पूछ लिया जा सकता है सबसे ज्यादा सीटें एक सौ सत्रह सीटों पर तीसरे चरण में चुनाव हुआ। जो चौथा चरण है उस चौथा चरण में राजस्थान से संबंधित चुनाव हुआ। चौथे चरण में राजस्थान से और पांचवें चरण में, चौथा और पांचवें चरण में राजस्थान में चुनाव हुए। चौथा और पांचवा चरण, जो चौथा चरण है वो उनतीस अप्रैल को हुआ, पांचवा चरण है वो छह मई को हुआ। चौथे चरण में तेरह सीटों पर, पांचवें चरण में बारह सीटों पर। यहाँ तक आपको समझ में आया भाई? सर्वप्रथम प्रश्न बनता है कितने चरणों में, तो वो हुए सात चरणों में चुनाव संपन्न हुआ। फिर प्रश्न बनता है पहला चरण कब हुआ? ग्यारह अप्रैल, दूसरा चरण अठारह अप्रैल, तीसरा चरण तेईस अप्रैल सबसे ज्यादा सीटों पर। चौथे चरण और पांचवें चरण में राजस्थान में उनतीस अप्रैल छह मई, फिर छठा चरण, फिर सातवां चरण उन्नीस मई, छठा चरण बारह मई। यहां तक समझ में आया? अब देखो साथियों, सत्रहवीं लोकसभा के चुनाव। अब एक प्रश्न और आ सकता है कि भाई जो सत्रहवीं लोकसभा के चुनाव हुए, क्या उस समय विधानसभा में भी चुनाव हो रहे थे? मतलब सत्रहवीं लोकसभा चुनाव के साथ चार राज्यों में विधानसभा चुनाव भी हुए थे। वो चार राज्य कौन से हैं? आंध्र प्रदेश, उड़ीसा, अरुणाचल प्रदेश, सिक्किम। देखो ये प्रश्न पूछ लिया जा सकता है कि भाई सत्रहवीं लोकसभा का जब चुनाव हो रहा था तब क्या विधानसभा के चुनाव भी हो रहे थे? तो चार राज्यों में विधानसभा के चुनाव हो रहे थे, आंध्र प्रदेश, ओडिशा, अरुणाचल प्रदेश और सिक्किम। साथियों आंध्र प्रदेश, ओडिशा, अरुणाचल प्रदेश और सिक्किम। अब देखो ये क्या है? वीवीपीटी। ये क्या है? वीवीपीटी। वीवीपीटी क्या होता है? इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन, जो ईवीएम है साथियों, उसके साथ रहने वाली ये मशीन है वीवीपीटी, जिससे हमको ये मशीन क्या बताती है कि आप किसको वोट दिए। इसकी फुल फॉर्म है voter verified paper audit trail, यानी अब की बार। देखो ये प्रश्न और आ सकता है, पहला चुनाव 2019 लोकसभा में पहली बार वीवीपीटी का प्रयोग हुआ। 2019 2019 के लोकसभा में पहली बार वीवीपीटी का प्रयोग हुआ। वीवीपीटी क्या है? ईवीएम के साथ एक ऐसी मशीन है जिससे पता लगा जा सकता है कि आपने किसको वोट दिया है। अंतिम में बता देती है आपका वोट सही जगह गया है या नहीं। तो इसका प्रयोग अब की बार लोकसभा के दो सौ, दो हज़ार, दो हज़ार उन्नीस की लोकसभा के चुनाव यानी 17वीं लोकसभा में अब की बार इसका प्रयोग हुआ वीवीपीटी का। Voter verified paper audit trail, इसकी फुल फॉर्म भी आपसे पूछ ली जा सकती है, VVPAT voter verified paper audit trail. देखो साथियों, आपको समझ में आ रहा है यहाँ तक। अब देखो साथियों, जो 2019 लोकसभा चुनाव है, जो 2019 के जो लोकसभा चुनाव है उसकी मतदाता हेल्पलाइन नंबर 1950 है। मतदाता हेल्पलाइन नंबर कितने हैं? 1950। 2000 आपको पूछ लिया जा सकता है कि भाई जो 2019 लोकसभा चुनाव हुए उसमें मतदाता हेल्पलाइन नंबर कितने हैं? 1950। ये क्यों है? क्योंकि जो चुनाव आयोग का गठन हुआ वो हुआ 26 जनवरी। चुनाव आयोग का गठन कब हुआ? 26 जनवरी 1950। 26 जनवरी 1950। 26 जनवरी 1950 को चुनाव आयोग का गठन हुआ, इसलिए हेल्पलाइन नंबर क्या रखा गया? 1950। आपसे पूछ लिया जा सकता है कि 2019 में लोकसभा चुनाव के लिए मतदाता हेल्पलाइन नंबर कितने थे? तो मतदाता हेल्पलाइन नंबर थे 1950, 1950। और वर्तमान में मुख्य चुनाव आयुक्त कौन है साथियों? वर्तमान में मुख्य चुनाव आयुक्त हैं सुनील अरोड़ा। वर्तमान में मुख्य चुनाव आयुक्त हैं सुनील अरोड़ा, सुनील अरोड़ा। साथियों, साथियों बात करें तो जो चुनाव, चुनाव आयुक्त होता है, वर्तमान में जो मुख्य चुनाव आयुक्त है उसका कार्यकाल होता है 6 वर्ष या 65 वर्ष की आयु। 6 वर्ष तक कार्यकाल होता है या 65 वर्ष की आयु। तो सुनील अरोड़ा थे। यहाँ तक आपको समझ में आया। आज अपन ने बात की 17वीं लोकसभा की। देखिए साथियों, आज अपन ने बात की 17वीं लोकसभा की। तो 17वीं लोकसभा के जो 17वीं लोकसभा है वो 11 अप्रैल 2019 से उसके चुनाव स्टार्ट होकर 19 मई तक उसके चुनाव प्रक्रिया चली। वो 7 चरणों में हुई। 7 चरणों में पहला चरण 11 अप्रैल को संपन्न हुआ, दूसरा चरण 18 अप्रैल को संपन्न हुआ, तीसरा चरण 23 अप्रैल को। तीसरे चरण के बारे में ये बात है कि 117 सीटों पर ये हुआ, यानी कि सबसे ज़्यादा सीटों पर तीसरे चरण में चुनाव हुआ। चौथा चरण 29 अप्रैल, राजस्थान में चौथे चरण और पांचवें चरण में चुनाव हुआ। छठा चरण 12 मई, सातवां चरण 19 मई। राजस्थान में चौथे और पांचवें चरण में चुनाव हुआ। चौथा चरण संपन्न हुआ 29 अप्रैल को, पांचवा चरण संपन्न हुआ 6 मई को।
उनतीस अप्रैल को तेरह सीटों पर और छः मई को बारह सीटों पर राजस्थान में चुनाव हुआ साथियों। 17वीं लोकसभा के चुनाव के साथ चार राज्यों में विधानसभा चुनाव भी हुए, आंध्र प्रदेश, ओडिशा, अरुणाचल प्रदेश, सिक्किम। वीवीपीटी की फुल फॉर्म है voter verified paper audit trail, जो 2019 में इसको प्रथम प्रयोग लिया गया लोकसभा चुनाव में। 2019 लोकसभा चुनाव के लिए मतदाता हेल्पलाइन नंबर थे 1950। क्यों थे? क्योंकि चुनाव आयोग का गठन 26 जनवरी 1950 को हुआ और वर्तमान में मुख्य चुनाव आयुक्त सुनील अरोड़ा हैं। आपको समझ में आया? उम्मीद करता हूं आपको 17वीं लोकसभा का पार्ट फर्स्ट समझ में आया होगा। दूसरे पार्ट में इसको संपन्न कर देंगे 17वीं लोकसभा को। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत साथियों।